Good morning friends, currency pre market analysis पे आप सभी का स्वागत है। आज है ninth of November 2023 Thursday and I am your host Ashish Barua. आइए चार्ट में चलते हैं टू सी क्या क्या एक्टिविटीज हुआ है और यहाँ से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो start with US ten year treasury. US ten year treasury आपका 4.48, यहाँ पे आपका ये जो थर्ड नवंबर यानी फ्राइडे का आफ्टर एनएफपी डेटा एक शार्प फॉल हुआ था, इस सपोर्ट लेवल पे आके रुका हुआ था। उसके बाद हमारा एक्सपेक्टेशन था थोड़ा टाइम पास करे, उसके बाद अगर तोड़ता है then it is going to be a good downward movement. तो उसके बाद मंडे ट्यूसडे क्या किया, Monday and Tuesday sideways consolidate किया, कल के दिन ब्रेकडाउन किया एंड फॉलो थ्रू कर रहा है। अभी ये जो आपका फ्राइडे का लो, दैट मीन्स योर 4.48, उसको उसके नीचे थोड़ा टाइम के लिए सस्टेन करना चाहिए। थोड़ा टाइम बोले तो कुछ घंटे, दो चार घंटे आवरली बेसिस में दो चार आवरली कैंडल्स इसके लो के नीचे सस्टेन करना चाहिए। इन सच ए केस यहाँ पे और थोड़ा सॉफ्टनेस आ सकता है। ये जो यूएस ट्रेजरी यील्ड का सॉफ्टनेस है, this is good for overall market sentiment. एक पर्टिकुलर डायरेक्शन, बेसिकली एक पर्टिकुलर रेगुलर डायरेक्शन होना चाहिए, ट्रेंडेड मूव होना चाहिए। तो यहाँ पे आपका एक अच्छा खासा हम आशा करते हैं कि इसके लो के नीचे, किसका आपका फ्राइडे के लो के नीचे अगर आवरली कैंडल का दो चार कैंडल सस्टेन कर जाते हैं, इन सच ए केस हम एक डाउनवर्ड मूव कर सकते हैं। फिर हम दोबारा असेसमेंट करेंगे टुवर्ड्स 4.25 एरिया पे, वहां पे जाने के बाद प्राइस कैसे बिहेव करते हैं। सो आते हैं अभी डॉलर इंडेक्स। DOLLARINDEX अभी है 105.53, monthly taking resistance at 60 RSI and coming down, weekly also, also taking resistance at 60 and coming down. Daily ये यहाँ पे फ्राइडे का डाउनफॉल था, उसके नीचे फॉलो थ्रू नहीं था, पुल बैक, पुल बैक करके ये रेजिस्टेंस कहाँ पे ले रहा है, प्रीवियस जो सपोर्ट था 105.5060 का जो जोन था, सपोर्ट था, वहां पे आके एक इन्वर्टेड पिन बार बनाया कल के दिन। और आज आशा करता हूं कि धीरे-धीरे ये नीचे की तरफ आएगा। तो आज और आने वाले दिनों में ये होना चाहिए कि ये जो 6 नवंबर का लो हो उसको चैलेंज करे नीचे की तरफ, तो DOLLARINDEX में हम और सॉफ्टनेस आशा कर सकते हैं। डॉलर रुपी नथिंग न्यू, पूरा का पूरा फ्रस्ट्रेशन मोड चल रहा है।
83.22, मंथली आरएसआई अबव 60, आपका वीकली आरएसआई अबव 60, डेली 40-60 के बीच में साइडवेज कंसोलिडेट कर रहे हैं। साइडवेज कंसोलिडेशन में बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेशंस आ रहे हैं। हाँ, कोई कोई जो स्मॉल रेंज में खेलते हैं, मीन्स 5 पैसा 10 पैसा 15 पैसा के रेंज में खेलते हैं, उन लोगों के लिए बढ़िया है, अच्छा है कि आपका 83 10 15 के लेवल पे लॉन्ग बैठो, 83 30 के आसपास शॉर्ट बैठो, दैट इज फाइन। ये तब तक चलता रहेगा जब तक ये रेंज में रहेगा। लेकिन बड़े ट्रेंड के लिए रेंज ब्रेकआउट जरूरी है। अभी ब्रेकआउट के लिए मार्केट पार्टिसिपेशंस जो है ऊपर की तरफ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन ऊपर इनविजिबल हैंड्स जाने के लिए अलाउ नहीं कर रहे। देन व्हाट नेक्स्ट? अगर इसको नीचे आना है, नीचे आना है तो इसको आपका साइडवाइज मीन्स एक अच्छा खासा इनफ्लो मार्केट में हीट होना है। क्या इतना इनफ्लोज मार्केट में हीट हो रहा है? मेरे को लगता नहीं है। तो साइडवाइज कंसोलिडेट होने देते हैं, इंतजार करते हैं एक ब्रेकआउट का, either on the higher side और on the lower side. GBP dollar आपका अभी है 1.2282। आपका मंडे एंड ट्यूसडे को, आल्सो द थर्सडे, वेडनेसडे को नेगेटिव प्राइस एक्शन था। ये जो मदर कैंडल था, एक्सक्यूज मी, आपका फ्राइडे का जो मदर कैंडल था उसके ऊपर कंटिन्यूएशन नहीं है, रेदर एक इन्वर्टेड पिन बार हुआ है जिसके कारण नेगेटिव मीन्स सेल ऑफ हमने देखा है। अभी सेल ऑफ के बाद व्हाट नेक्स्ट? व्हाट नेक्स्ट में क्या है कि ओवरऑल अगर इसको ऊपर जाना है, now the million dollar question, क्यों ऊपर जाना है, वाई ऊपर जाना है? क्योंकि ये फोर्थ जुलाई ऑनवर्ड्स एक शार्प डाउन मूव आया फ्रॉम 1.3150 से 1.20 की तरफ। तो अगर इसको ऊपर जाना है तो यहाँ पे हायर हाई हायर लो फॉर्मेशंस होना चाहिए। इन सच ए केस यहाँ पे जो कंसोलिडेशन जोन है इसके लो के नीचे जाना नहीं चाहिए। ये जो लो है इसके लो के नीचे क्लोज देना नहीं चाहिए। तो देगा तो क्या होगा, एक जो हायर हाई हायर लो है उसको निगेट कर जाएगा। अगर क्लोज नहीं देते तो व्हाट नेक्स्ट? व्हाट नेक्स्ट में ये जो 6 तारीख का इन्वर्टेड पिन बार है इसके हाई के ऊपर जाना चाहिए। इसके हाई के ऊपर जाएगा तो ये कंटिन्यू करेगा हायर हायर लो के लिए अपना टेरिटरी, मींस एक ट्रेंडेड मूव के लिए। अगर हम यहाँ पे मंथली देखेंगे, monthly sideways, weekly sideways, so nothing great. GBP INR Monthly sideways, weekly sideways, daily यहाँ पे 102.26 पे है। तो इसको अगर चार्ट को थोड़ा सा बड़ा करते हैं तो क्या है, सिमिलर एनालिसिस। फ्राइडे का बिग बुलिश कैंडल के बाद फॉलो थ्रू नहीं है, rather inverted pin bar, inverted pin bar के बाद सेल ऑफ, सेल ऑफ लेकिन ज्यादा तगड़ा सेल ऑफ नहीं था। यहाँ पे दो सपोर्ट लेवल था, एक ये जो रेड कलर का जोन है, दूसरा ये जो जोन था, इसके दो जगह पे सपोर्ट लेवल था। अभी व्हाट नेक्स्ट, अभी व्हाट नेक्स्ट में similar higher high higher low. तो दैट बीइंग द केस, अभी जो लेटेस्ट स्विंग लो है आने वाले दिनों में इसके लो के नीचे जाना नहीं चाहिए, है? तो जाएगा तो क्या होगा, ये हायर हाई हायर लो को निगेट कर जाएगा। ये तो हो गया पहला। दूसरा क्या है, अभी आने वाले दिनों में इस हाई को तोड़ना है। पिन बार सिक्स नवंबर का जो पिन बार बनाया हुआ है, इन्वर्टेड पिन बार जो बनाया हुआ है, जो आपका ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के सामने बैठे हुए हैं, उसके हाई के ऊपर जाना है। अगर इसको ऊपर जाना है, अगेन द क्वेश्चंस, ऊपर क्यों जाना है, क्योंकि ऑलरेडी काफी नीचे आ चुका है। कहाँ से आया है, 108 लेवल से आपका हंड्रेड एंड हंड्रेड पॉइंट हंड्रेड ही ले लीजिए, मीन्स आठ रुपए का एक डाउन मूव, एट परसेंट का एक डाउन मूव। तो इसीलिए अगर इसको ऊपर जाना है तो इस पिन बार के हाई के ऊपर क्लोज देना पड़ेगा एंड मूव करना पड़ेगा। अभी आते हैं यूरो डॉलर। यूरो डॉलर जो आपका मंथली साइडवाइज लेकिन बॉटम आउट नीचे की तरफ सपोर्ट लेके ऊपर जाने के लिए प्रयास कर रहे हैं। वीकली साइडवाइज, ये मंथली आ गया, ओके। वीकली साइडवाइज, साइडवाइज से भी थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पे आपका रेंज शिफ्ट किया है, ये 40 में सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है। अभी ये स्विंग हाई को अगर तोड़ता है, डेली का जो स्विंग हाई है उसको अगर तोड़ता है, यानी आपका सिक्स नवंबर का जो हाई है दैट मीन्स 1.0760, इसके हाई के ऊपर एक फॉलो थ्रू हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे clear cut higher high higher low बना रहे हैं। अभी हमारा जो नेक्स्ट स्विंग लो है ये है, इसके लो के नीचे क्लोज देना नहीं चाहिए। यूरो आईएनआर सिमिलर लाइन पे अभी ये जो 6 तारीख और 7 तारीख का हाई है उसके ऊपर जाना चाहिए। अभी देखने वाला बात यह है कि कल का जो कैंडल है एक स्ट्रांग बुलिश कैंडल है। क्यों? Small body price rejections at the lower end, that being the case आज के दिन थोड़ा सा बाई डिप्स एक्सपेक्टेशंस हो सकते हैं। डॉलर येन आपका 150.93, ये जो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का मदर कैंडल है जहां पे बीओजे का रेट डिसीजंस था, वहां पे अपना इंटरेस्ट रेट का जो रेंज है उसको ट्वीक किया था zero to fifty basis points के जगह पे zero to hundred basis points का जो रेंज किया था, उसके कारण एक स्ट्रॉन्ग मदर कैंडल बनाया हुआ है। उसके अंदर में ही सिक्स डेज टाइम पास किया। इसका रिलेवेंस और भी बढ़ रहा है। ऊपर हाई के ऊपर एक बाइंग, लो के नीचे एक सेल ऑफ, उसके लिए हमें इंतजार करना पड़ेगा। बीच में एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट है। येन आईएनआर सिमिलरली ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का जो नेगेटिव कैंडल है, इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट। इसके हाई के ऊपर बाइंग, लो के नीचे फर्दर सेल ऑफ। अदरवाइज इसी रेंज के अंदर में थर्टी फर्स्ट का जो रेंज है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का जो रेंज है, उसके रेंज के अंदर में ही कंसोलिडेट करना चाहिए। अभी डॉलर कैंडी, डॉलर कैंडी आप देखोगे बैक टू बैक तीन बुलिश कैंडल दिया हुआ है। Now RSI, RSI is approaching 60। There are higher possibilities कि 60 के आसपास ये रेजिस्टेंस लेके नीचे आ सकते हैं। अगर ये आता है तो ये फिर दोबारा 60 आरएसआई का रेंज शिफ्ट हो जाएगा and in such a case further sell off, further sell off में इसके low as the first target, then यहाँ पे ये वाला आपका 1.34, 1.3430 एज द सेकेंड टारगेट हो सकते हैं। ऑसी डॉलर आपका ये जो रेंज है, इसके रेंज के अंदर में एकदम मस्त चिपक गया है। इस रेंज से बाहर निकलना है। ये बाहर निकलने के लिए ये जो सिक्स नवंबर का हाई है उसके हाई के ऊपर क्लोज देना पड़ेगा, तभी जाके एक अपमूव, दो टू बिगीज का एक अपमूव हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। C N H seven point two six eight five थोड़ा सा सॉफ्ट होने का प्रयास कर रहा है, बट साइडवेज कंसोलिडेशन जारी है। ब्रेंट क्रूड देखते देखते टुक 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 करके अपना जो सपोर्ट लेवल था 84 का वो भी तोड़ दिया है। दो सपोर्ट था, आप अगर मेरा रेगुलर एनालिसिस देखोगे, एक था 88 का, दूसरा वाला था 84 का। कल के दिन उसको भी तोड़ फोड़ के एकदम निकाल दिया। सो, इसके लिए हम थोड़ा सा मंथली एंड वीकली में भी देखने का प्रयास करेंगे। मंथली में ये सेंटर बैंड में रेजिस्टेंस लेके नीचे की तरफ आ रहा है। That being the case there are higher possibilities ये 72 के आसपास आ सकते हैं। उसके बाद फर्दर क्या नीचे आएगा वो हमें देखना है। वीकली में भी आप देखोगे एक बढ़िया सा प्राइस एक्शन से, प्राइस एक्शन के हिसाब से ये भी नीचे की तरफ आना चाहिए। एंड डेली में जो आपका है, डेली में तो ऑलरेडी ये सपोर्ट को ब्रेक कर चुका है। अभी जो एक छोटा सा सपोर्ट लेवल है वो है ये वाला माइनर सपोर्ट, जहां पे अभी प्राइस होल्ड कर रहा है। इसको अगर तोड़ेगा तो हमारा जो अच्छा खासा दो सपोर्ट लेवल हो सकता है, एक है 75, 76, 75 50 से 76 एंड दूसरा वाला आपका 71 90 से 73, माने यानी 72 से 73 एक सपोर्ट लेवल्स। अभी करेंटली ये एक जो प्रीवियस प्राइस स्विंग हुआ था वहीं पे आके अटका है। प्राइस एज ऑफ नाउ एक पिन बार शेप ले रहा है। It's the start of the day, काफी कुछ हो सकता है प्राइस एक्शन पे, तो हमें अभी यहाँ पे मॉनिटर करना है क्या इसी लेवल पे सपोर्ट लेके थोड़ा सा बाउंस बैक करता है। अगर थोड़ा सा बाउंस बैक करते हैं तो हमारा जो, अ, इमीडिएट रेजिस्टेंस होगा ये पहले का जो सपोर्ट था, दैट मीन्स 84, 84 का जो सपोर्ट था वो it may act as a resistance. And US 10 year treasury already you have discussed. अभी है आपका US 2 year treasury. US 2 year treasury में lower high lower low consolidation जारी है। यहाँ पे हमारा दो चीज, पहला एक observations lower high lower low, दूसरा observations swing high, latest swing high ये वाला जहाँ पे हमने एक हॉरिजॉन्टल लाइन जोन बनाया हुआ, इसके ऊपर प्राइस जाना नहीं चाहिए। इन सच ए केस थोड़ा सा प्राइस कंसोलिडेट करके फिर ये थर्ड नवंबर फ्राइडे का लो को चैलेंज कर सकता है। अगर करते हैं तो बहुत बढ़िया है। So currency pre market analysis अभी के लिए इतना ही। आशा करता हूं ये प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा होगा। इफ सो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए among your friend circle. Thank you and have a great day ahead. अच्छा, CURRENCYANALYSIS in a nutshell, एक छोटा सा, आ, दो चार मिनट का एनालिसिस। DOLLARINDEX रेजिस्टेंस में आके फिर नीचे जाने के लिए तैयार हो रहा है। इन सच ए केस सिक्स नवंबर का लो को पहले चैलेंज करना चाहिए। अगर करते हैं तो बहुत बढ़िया है। उसके बाद फिर फर्दर हम एनालिसिस करेंगे। डॉलर रुपी साइडवाइज कंसोलिडेशन है, नथिंग ग्रेट, यही दस पंद्रह पैसे के बीच में ही कंसोलिडेट हो रहा है। कंसोलिडेट हो रहा है तो हमें इंतजार के अलावा और कुछ नहीं कर सकते हैं। जीबीपी डॉलर, जीबीपी डॉलर में पिछले तीन दिन में एक नेगेटिव कैंडल्स बनाए हुए हैं, लेकिन कल का जो कैंडल है although red in colour but little positive in nature. तो अभी हमें देखना है कि आने वाले दिनों में ये सिक्स नवंबर का हाई को ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करते हैं या नहीं। यूरो डॉलर 1.0709, कल का जो कैंडल है एक पॉजिटिव कैंडल है। दैट बीइंग द केस, अभी यहाँ पे आशा करते हैं कि ये जो रेड कलर का जो जोन है यहाँ पे सपोर्ट लेके अभी ऊपर जाने के लिए तैयार हो रहा है। इन सच ए केस ये जो सिक्स नवंबर का हाई है 1.0757, टू बी प्रिसाइज 1.0760 कर लेते हैं। 1.0760 के हाई के ऊपर एक अपवर्ड बायस इसमें हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। डॉलर येन, डॉलर येन ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का जो मदर कैंडल है जिसमें बीओजे ने रेट डिसीजंस था, उसके अंदर में ही पिछले छह दिन का प्राइस एक्शंस हो चुका है। दैट बीइंग द केस, ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का जो कैंडल है ये बिकम्स मच रिलेवेंट। क्या इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है इसके हाई के ऊपर अपवर्ड थ्रस्ट, लो के नीचे एक स्ट्रॉन्ग सेल ऑफ। तो हमें अभी इंतजार करना है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर का जो कैंडल का जो रेंज है किधर के तरफ ब्रेकआउट करते हैं, क्या ये ऊपर के तरफ ब्रेकआउट करते हैं या नीचे के तरफ ब्रेकडाउन करते हैं। सो, अभी के लिए ये प्रेजेंटेशन इतना ही। आशा करता हूँ ये प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा होगा। इफ सो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए among your friend circle. Thank you and have a great day ahead.